मिते दो दसक से इस मुजियम के बारे में किसी ने किसी रूप में चर्चा चल रही है आज इसके लोकारपन के साथ हमारे सिनेमा के सुनहार रियतीत को एक जग संजोने का सपना पूरा हुआ है और मैं अनुभव करता हूँ कि बहुत अच्छे काम ऐसे हैं मेरे पूर्वक्जी के लोकों ने मेरे लिए खाटी छोड़े हुए है तो मुक्त मुझे ही मिलता रहता है आज जब आप सभी नए भारत के नए सिनेमा को घड़ने में जूटे हैं तब मेरा आप सबसे एक सवाल है क्योंकि इसमें काफी सभी पीडिया है इसमें पुरानी पीड़ी के लोग भी है और बिलकुल नई पीड़ी के लोग भी है और इसलिए मेरे मनवेक सवाल है और आपी के बीच आया हूँ तो शायद वो ज़्यादा उसी तरीके साथ चाव रहेगा हाव इद जोश हाव इद जोश आज कल आपके इस जोश की देश में बहुत चर्चा है नए भारत के निर्मान के लिए आपका ये जोश बहुत माइने रखता है साथ यो फिल्मों की दुनिया बहुरंगी होती है और उसके कई पहलू होते है और नेशनल फिल्म मुजियम इनी पहलूं के दर्शन देश वास्यों को या इस विशे में रुरुती रखने वाले लोगों के लिए एक अवसर मन करके काम खरेगा रखने ज्चत क्यों के लिए्ट रखने लोगों के अवसर मन करके के लिए में रखने लोगों के वाले रखनें पहलुती है